दोस्तों, फोटो पेपर को लेकर बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि कौन सा पेपर पे बेस्ट क्वालिटी फोटो प्रिंट आएगी। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फोटो पेपर के बारे में और ये भी बताएंगे कि कौन सा प्रिंटर कितने जीएसएम का पेपर खींच पाता है और कौन सा पेपर लेंगे जिस पे फोटो की क्वालिटी बहुत ही बेटर आएगी। और इसमें से कुछ ऐसे भी पेपर होते हैं जिनमें वो लेमिनेटेड होता है या फिर वाटर प्रूफ पेपर आता है, जिससे कि आप उस पर प्रिंट करते हैं किसी भी प्रिंटर से तो उसकी जो फोटो की क्वालिटी होती है या भीगने पे उसका इंक फैलता नहीं है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें। दोस्तों, इस समय इंक टैंक प्रिंटर मार्केट में बहुत सारे अवेलेबल हैं डिफरेंट डिफरेंट कंपनियों के, जैसे कि एप्सन, कैनन, एचपी, ब्रदर और भी सारी कंपनियों के प्रिंटर अवेलेबल हैं। लेकिन बात तब होती है कि कौन सा प्रिंटर लिए हैं और उसमें कौन सा पेपर डालेंगे जिससे अच्छी क्वालिटी आएगी और वह प्रिंटर कितने जीएसएम का पेपर खींच पाता है। तो पहले हम स्टार्ट करेंगे एप्सन से। तो दोस्तों, इस समय जो भी एप्सन का प्रिंटर यूज किया जा रहा है, जैसे इकतीस सौ सीरीज का जो भी प्रिंटर इस समय यूज किया जा रहा है या उससे पुराने जो प्रिंटर हैं जैसे दो सौ दस, दो सौ बीस, तीन सौ साठ, तीन सौ अस्सी और उसके बाद जो आया है इकतीस सौ सीरीज का एल इकतीस सौ, एल इकतीस सौ दस, इकतीस सौ पंद्रह, उसके बाद सोलह, पचास, छप्पन, ऐसे बहुत सारे मॉडल्स हैं। लेकिन जब एप्सन की बात आती है तो एप्सन में अगर all in one printer use करते हैं जिसमें स्कैन, कॉपी और प्रिंट हो, अगर उससे फोटो पेपर पे प्रिंट करते हैं, फोटो प्रिंट करते हैं, तो वहाँ पे ध्यान रखिएगा कि वह प्रिंटर मैक्सिमम एक सौ अस्सी जीएसएम के पेपर तक खींच पाता है। कुछ ऐसे भी प्रिंटर होते हैं जो दो सौ चौवन जीएसएम भी खींच लेते हैं, लेकिन वो रेयर केस है। मान के चलिए सौ परसेंट में पाँच ही परसेंट वो दो सौ चौवन जीएसएम का पेपर खींच पाता है। लेकिन जो पंचानवे या नब्बे परसेंट जो प्रिंटर होते हैं एप्सन के, वो मैक्सिमम एक सौ अस्सी जीएसएम के पेपर ही खींच पाते हैं। अब बात आती है कि एप्सन में कौन से कंपनी का पेपर यूज करें जो कि सबसे बेटर होगा। पहले तो हम नॉर्मल पेपर की बात करेंगे जो कि नोवा कंपनी का आता है। नोवा कंपनी में एक सौ तीस जीएसएम से स्टार्ट होता है, एक सौ तीस जीएसएम, एक सौ पचास जीएसएम, उसके बाद एक सौ अस्सी जीएसएम और उसके बाद दो सौ चौवन जीएसएम तक आता है या दो सौ तीस जीएसएम तक आता है। तो इनमें से पेपर कोई भी यूज कर सकते हैं, लेकिन एक सौ तीस, एक सौ पचास जीएसएम के जो पेपर होते हैं ये जनरली आधार कार्ड या कोई आईडी, कोई सर्टिफिकेट प्रिंट करने के लिए यूज किया जाता है। उनके लिए ये साधारण पेपर हैं। ये पेपर आप यूज करेंगे तो उसके लिए यह बेटर होगा, आधार कार्ड के लिए या फिर किसी आईडी के लिए। नोवा का एक और आता है ब्रांड जिसमें नोवा में ही प्रिज्मा जेट करके आता है, उस पेपर को यूज करेंगे। यह पेपर वाटरप्रूफ पेपर होता है जो कि एप्सन के लिए 180 जीएसएम तक बहुत ही बेटर रहेगा। यह पेपर आप यूज करते हैं, इस प्रिंटर से प्रिंट करते हैं इस पेपर पे, तो जो फोटो की क्वालिटी है अगर भीग जाने पर वो इंक फैलता नहीं है, क्योंकि ये पहले से ही वाटरप्रूफ पेपर होता है। तो एप्सन के लिए ये पेपर बहुत ही बेस्ट होता है। उसके बाद यदि आप दूसरे कंपनी में जाएंगे तो VMS कंपनी है, VMS में भी 130, 160, 180, 230 तक पेपर आते हैं, वो भी नॉर्मली आप पेपर यूज कर सकते हैं। लेकिन VMS में वाटरप्रूफ कम आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है डिसमेंट या क्लिक कंपनी आती है, वह भी पेपर बहुत ही अच्छा होता है। उसके बाद कोडक कंपनी का आता है, कोडक पेपर 180 जीएसएम में और डिसमेट का लेंगे, इन दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है, या प्रिज्मा जेट में या फिर नोवा में इन दोनों में अंतर करेंगे तो सबसे टाइट पेपर कोडक का आता है, क्योंकि 180 जीएसएम में वो टाइट पेपर होता है, थोड़ा सा मोटा हो जाता है। ठीक है, तो कोडक भी आप यूज कर सकते हैं टाइट पेपर के लिए। अब एप्सन में कुछ प्रिंटर स्पेशली सिर्फ फोटो प्रिंट के लिए ही बने होते हैं, जैसे कि एप्सन में यल आठ सौ पाँच प्रिंटर या यल आठ सौ, या फिर जो मेले में या फिर कहीं घूमने जाते हैं तो वहाँ पे फोटोग्राफर बैठे होते हैं या जो फोटो खींचते हैं वो लोग क्या करते हैं, उनके पास बाल्टी वाला प्रिंटर होता है जिससे जिसका मॉडल नंबर है एप्सन में 520, जो नया मॉडल आया है। उसमें दो तरह के पेपर लगते हैं, एक फोर इंटू सिक्स का साइज का पेपर लगता है और एक फाइव इंटू सेवन साइज का पेपर लगता है। उसमें भी आप VMS और प्रिज्मा जेट का ही यूज करें जो कि बहुत ही बेटर होता है, या फिर आप एप्सन का पेपर भी यूज कर सकते हैं। अब बात आती है दूसरे कंपनी में, जैसे कि कैनन। कैनन में ऑल इन वन भी प्रिंटर आता है, उसके बाद फोटो के लिए भी आता है, लेकिन इसमें ज़्यादातर all in one ink tank printer होता है। तो इसमें कोई भी पेपर आप यूज कर सकते हैं, इस ये सारे पेपर आराम से खींच लेता है। और इसमें अगर बेस्ट क्वालिटी का कहें पेपर, तो हम हमेशा हर वीडियो में पेपर के बारे में बताए हैं तो प्रिज्मा जेट को क्या है, क्योंकि प्रिज्मा जेट बहुत ही बेटर पेपर होता है। क्योंकि प्रिज्मा जेट का अगर दो सौ चौवन जी एस एम कैनन से प्रिंट करते हैं तो जो फोटो की क्वालिटी आती है वो बहुत ही बेटर रहती है। उसके बाद इसमें भी आप VMS का 180, 130 जो भी यूज करना है, जितना जिस हम अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। उसके बाद डिसमेट का 180 जी एस एम या फिर 230 जी एस एम, ये भी आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद कोडक का पेपर आता है, कोडक का पेपर यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कैनन में खास बात यह है कि ये हर तरह के जीएसएम यानी कि 250 जीएसएम, 300 जीएसएम के पेपर कैनन आराम से खींच लेता है, उस पर आराम से प्रिंट कर लेता है। अब बात आती है एचपी कंपनी का। एचपी कंपनी का जब भी, भी कोई अगर फोटो प्रिंटर या all in one ink tank में यूज करते हैं तो उसमें अब मैक्सिमम 150 या 180 जीएसएम तक पेपर ही खींच पाता है, क्योंकि उसमें पेपर की प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, तो उसमें पतला पेपर लगाने पर ही वो आराम से प्रिंटर प्रिंट कर पाता है। उससे मोटा हमेशा बार बार पेपर फंस जाता है। तो हमारा सजेशन यही रहेगा कि एचपी में मैक्सिमम 150 या 180 जीएसएम के ही पेपर आप उसमें यूज करें। अब बात आती है ब्रदर में, तो ब्रदर कंपनी का कोई भी प्रिंटर हो, ऑल इन वन या फोटो वाले प्रिंटर, उनमें आप कोई भी पेपर यूज कर सकते हैं, कितने भी जीएसएम का भी यूज कर सकते हैं। हर तरह के जीएसएम का पेपर एक्सेप्ट करता है और उस पर भी आप आराम से प्रिंट कर सकते हैं और उसकी भी क्वालिटी बहुत ही बेटर आती है। तो इनमें जो पेपर जो है, पेपर की जब बात आती है तो इसमें हमेशा टॉप लेवल, हमारे समझ से टॉप लेवल नोवा कंपनी या नोवा कंपनी का जो प्रिज्मा जेट ब्रांड आता है वो सबसे बेटर आता है, या फिर ये तो हमारे इलाके में या हमारे तरफ ये बिकने वाले पेपर हैं। यदि आपके तरफ भी अगर कोई भी पेपर आप खरीद रहे हैं किसी भी ब्रांड का, लेकिन उसमें ज़रूर देखिएगा, अगर सबसे बेस्ट पेपर अगर ख़रीदना चाहते हैं तो वहाँ पे उस पेपर को ये देखिएगा कि उसमें वाटर प्रूफ है कि नहीं या वाटर रेजिस्टेंस वाले पेपर हैं कि नहीं। वो पेपर बहुत ही बेस्ट रहते हैं आपके फ़ोटो प्रिंटिंग के लिए। दोस्तों आई होप आप सभी को पेपर से रिलेटेड फ़ोटो प्रिंट करने के लिए जो भी पेपर आप यूज करते हैं उससे रिलेटेड सारे कन्फ्यूज़न दूर हो गए होंगे और कौन सा प्रिंटर यूज करते हैं उनमें कौन सा पेपर लगाएंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा, वो सारी कन्फ्यूज़न दूर हो गई होगी। हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सा पेपर यूज कर रहे हैं और उसका रेस्पॉन्स क्या है और कैसा उस पर प्रिंटिंग होती है। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।